तूटी हड़ी बहुत जल्द जोडने के उपाए जी हाँ दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको तूटी हड़ी को बहुत ही जल्द जोडने के कुछ आसान से घरेलू उपाए बताएंगे तूटी हड़ी को जोडने के सम्बंद में मैंने दो-तिन वीडियो पहले भी बना रखी है लिंक मैंने डिस्करप्शन में दे दिया है आप वो वीडियो भी देख सकते हैं ग्यान सेटा रोचत जानकरी चैनल में आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए जिससे कि हमारी आगे आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें वीडियो पसंद आने पर आप हमारे वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा सरीर पूरी तरह से हड़ी के धाचे पर टिका हुआ है ऐसे में अगर किसी भी अंग की हड़ी तूटती है या मुर्ती है तो हमें दर्द बहुत होता है तो आज की वीडियो में हड़ी जोडने की हम आपके लिए कुछ खास उपाय लेकर आए हैं जिन उपायों को अगर आप करेंगे तो आप पूरे तरह से अपनी तूटी हुई हड़ी को आसानी से जोड़ पाएंगे इस उपाय को अगर आप सही धंक से करेंगे तो आपकी तूटी हुई हड़ी सिर्फ तीन दिन में ही जुड़ जाएगी तो सबसे पहले चीज़े काग गंगा बूटी करस, काग गंगा बूटी करस और साथ आठ काले मिर्च को आपस में अच्छी तरह से मिक्स करके पीने से दो से तीन दिन में ही तूटी हुई हड़ी पहले जैसी जुड़ जाती है दूसरा है बबूल के पंचांग जैसे की जड़, छाल, फली, गोंद ये सारे चीज़ें बबूल की 6 ग्राम चूरण को सहद वा बकरी के दूद में मिला कर पीने से सिर्फ तीन दिन में ही तूटी हुई हड़ी आसानी से जुड़ जाती है तीसरा उपाय है पीपल का दूद और सिलाजित, 100 ग्राम पीपल के दूद में 100 ग्राम सिलाजित मिला कर अच्छा सा पेस्ट बना लें, अब इसकी मतर के दाने के बराबर गोलियां बना लें, दो दो गोलियां सुबा साम दूद के साथ खाने से तूटी हुई हड़ी आसान को जोडने और पहले जैसा करने के लिए ये उपाय बहुत ही कारगर है इस उपाय को करने से तूटी हुई हड़ी बहुत ही जल्द जुड जाती है तो फ्रेंड्स ये थी तूटी हुई हड़ी को जोडने के कुछ आसान से घरेलू उपाय तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आप को पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें और अगर कोई सुझाओ हो तो हमें कमेंट वाक्स में कमेंट जरूर करें फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ धन्यवाद